हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है डॉक्टर आशीष कुमार मित्तल। मैं एक senior consultant psychiatrist, de addiction and psychosexual problem specialist हूँ और मैं गुड़गांव में प्रैक्टिस करता हूँ। दोस्तों, आज का टॉपिक बहुत ही इम्पोर्टेंट है और टॉपिक का नाम है कि क्या आपको OCD है। काफ़ी लोग हैं सोसाइटी में जिनको OCD के कुछ ना कुछ लक्षण होते हैं, लेकिन वो कंफ्यूज होते हैं कि एक्चुअल में उनको बीमारी है या कुछ OCD के सिम्टम ही हैं। तो सबसे पहले कि ये समझने के लिए कि आपको OCD है या नहीं, पहले हम जानेंगे कि OCD है क्या। तो OCD में तीन वर्ड हैं, O mean obsession, C mean compulsion और D का मतलब है डिसऑर्डर। तो ऑब्सेशन या कंपल्शन, कुछ ऑब्सेशन और कंपल्शन होना कॉमन है। बहुत सारे नॉर्मल लोगों को भी कभी-कभी थोड़े बहुत ऑब्सेशन या कंपल्शन होते हैं, लेकिन जब ये इतने ज़्यादा बढ़ जाएं कि वो आपकी पर्सनल, सोशल, प्रोफेशनल या एकेडमिक लाइफ को अफेक्ट करने लगें, तब इसको डिसऑर्डर बोला जाता है। अब हम जानेंगे कि ऑब्सेशन क्या है। ऑब्सेशन होते हैं थॉट्स, ये थॉट के लेवल पे होते हैं। इसमें आपको हो सकता है कि कोई डाउट आए, जैसे कि डाउट आया कि अरे दरवाज़ा खुला है या बंद है, या कि जो गैस का नोब है वो खुला हुआ है या बंद है, या कोई भी थॉट्स आपको जो कि रिपीटेटिव आ रहा है कि जैसे कि अगर मैं ये काम करूँगा तो वो हो जाएगा, अगर वो करूँगा तो ये हो जाएगा, इस तरह के आपको रिपीटेटिव थॉट्स आ रहे हैं, या कोई इमेजेस आ रहे हैं जो कि अच्छी भी हो सकती हैं और बुरी भी हो सकती हैं, लेकिन वो इतनी रिपीटेडली आ रही हैं कि जिससे आप डिस्टर्ब हो जाते हैं, आपको एंजाइटी हो जाती है। या आपको कोई भी फियर आते हैं, जैसे कि कंटामिनेशन का फियर कि मेरे हाथ में कुछ कुछ लगा हुआ है, उसमें कंटामिनेशन हो गया है, उसमें वायरस या कीटाणु लगे हुए हैं, जिसकी वजह से आप परेशान रहते हैं इस थॉट्स की वजह से। अब मैंने दूसरा पार्ट डिस्कस किया कंपल्शन का, कि OCD में सी का मतलब होता है कंपल्शन, कंपल्शन का मतलब होता है एक्शन। तो जैसे मैंने OCD में बताया कि पहले आता है ओ, ऑब्सेशन, कि थॉट आता है दिमाग में, और इस रिपीटेड थॉट्स की वजह से आदमी बार-बार कोई एक्शन करता है, जो कि होते हैं कंपल्शन। और ये कंपल्शन करने से जो पर्सन को ऑब्सेशन की वजह से जो परेशानी होती है या घबराहट होती है वो थोड़ी कम हो जाती है। तो इसलिए आदमी ऑब्सेशन आने पे बार-बार कंपल्शन या एक ही एक्ट बार-बार करता है, जो थोड़े समय के लिए तो उसकी एंजाइटी कम कर देता है, लेकिन लॉन्ग टर्म में बीमारी को बढ़ा देता है। तो जो कॉमन कंपल्शन है, जो कॉमनली देखे जाते हैं, वो है बार-बार हाथ धोना, दरवाजे को बार-बार चेक करना, या बहुत ही लंबे समय तक बार-बार नहाना, या चीज़ों को बहुत ज़्यादा अरेंज करके रखना, या चलते समय एक ही लाइन में चलना और जो रेखाएं बनी हुई हैं उनको फॉलो करना। काफ़ी लोगों को मेंटल कंपल्शन होते हैं कि वो दिमाग में काउंट करते हैं कि मैं ये चीज़ इतनी बार करूँगा, या वो शुभ अशुभ नंबर को फॉलो करते हैं, या शुभ अशुभ कलर को फॉलो करते हैं, या ऑड इवन को फॉलो करते हैं। तो इस तरह से लोग अपने कंपल्शन करते हैं। अच्छा, कंपल्शन कितने भी टाइप के हो सकते हैं, ये तो मैंने कुछ एग्जाम्पल दिए। आप नेट पे ढूंढोगे तो सैकड़ों कंपल्शन की लिस्ट है जो कि OCD में हो सकते हैं, और हर पेशेंट में अलग-अलग कंपल्शन होता है। कुछ मरीजों में तो हमने कंपल्शन देखा है कि वो मास्टरबेट बार-बार करते हैं, आठ-आठ दस-दस बार लोग मास्टरबेट करते हैं कंपल्शन की वजह से, क्योंकि उनको दिमाग में सेक्सुअल थॉट, सेक्सुअल ऑब्सेशन आ रहे होते हैं। तो इस तरह से ऑब्सेशन एंड कंपल्शन OCD की बीमारी में होते हैं जो उनकी लाइफ को अफेक्ट कर देते हैं, इसलिए इसको डिसऑर्डर बोलते हैं। अब जो OCD की बीमारी है हर पर्सन में समान रूप की नहीं होती। बहुत से लोग कहेंगे यार मेरे को भी OCD है, थोड़ी बहुत OCD है, लेकिन ठीक है, मेरा बिना ट्रीटमेंट काम चल जाता है। बहुत से लोग इससे थोड़े से डिस्टर्ब होते हैं, बहुत से लोग कुछ ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाते हैं, और बहुत से लोगों का तो पूरा काम ही रुक जाता है। OCD इतनी सीवियर हो जाती है, उनकी लाइफ पूरी तरह से बिजी हो जाती है ऑब्सेशन और कंपल्शन को पूरा करने करने में। तो इसलिए OCD माइल्ड, मॉडरेट, सीवियर तीन तरह की हो सकती है। वो डिपेंड करता है कि उनकी लाइफ में कितना डिसफंक्शन हो रहा है। काफ़ी लोगों में सीवियर OCD होने की वजह से डिप्रेशन तक हो जाता है। अब सवाल आता है OCD होता क्यों है? तो जो नई बायोलॉजिकल थ्योरीज हैं उसके हिसाब से OCD का मेन कारण है दिमाग में न्यूरोट्रांसमीटर इम्बैलेंस, जिसमें कि मोस्ट कॉमनली जो इम्बैलेंस देखा जाता है सेरोटोनिन, नॉरएपिनेफ्रिन एंड डोपामिन के पाथवेज में देखा जाता है। इन न्यूरोट्रांसमीटर्स की कमी हो जाती है ब्रेन में, स्पेशली सेरोटोनिन की, जिससे ये बीमारी हो जाती है। तो दोस्तों, अगर आपको या आपके किसी फैमिली मेंबर को अगर OCD है और अगर आपको डाउट है कि वास्तव में ये प्रॉब्लम है या नहीं, इसकी सीवियरिटी कितनी है और आपको डॉक्टर को दिखाना है या नहीं दिखाना है, तो आप OCD के लिए एक सेल्फ टेस्ट ले सकते हैं। इसके लिए आप क्या करिए, हमारी जोयो ऐप पे जाइए। जोयो ऐप पे आप सेल्फ टेस्ट वाला सेक्शन ओपन करिए और उसमें OCD सेल्फ टेस्ट को ओपन करिए और वो सेल्फ टेस्ट आप लीजिए, जो कि कुछ ही मिनट में आप कर सकते हैं। विद इन फाइव मिनट में वो सेल्फ टेस्ट हो जाएगा। तो उससे आपको एक स्कोरिंग मिलेगी और आपको पता लगेगा कि आपको OCD है या नहीं, किस सीवियरिटी की है और आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए।
और दोस्तों, इस सेल्फ टेस्ट के और भी फ़ायदे हैं। स्पेशली जो आपके फैमिली मेम्बर यह स्वीकार नहीं करते कि उनको OCD है और उनको वास्तव में आप देख रहे हैं कि OCD के सारे सिम्टम मौजूद हैं, उनकी लाइफ स्टाइल बहुत ज़्यादा अफेक्टेड है, ऐसे लोगों से सेल्फ टेस्ट लेने को कहिए तो उनको भी पता लगेगा कि हाँ उनको OCD है। दूसरा चीज़, अगर किसी आप डॉक्टर के पास जा रहे हैं तो आप ट्रीटमेंट लेने से पहले और ट्रीटमेंट लेने के बाद सेल्फ टेस्ट लीजिए, आपको पता चल जाएगा कि आपको फ़ायदा आ रहा है या नहीं आ रहा है और कितना फ़ायदा आ रहा है। तो सेल्फ टेस्ट से ये काफ़ी सारे फ़ायदे हैं जो आप ले सकते हैं। अब दोस्तों, अब हम जानेंगे कि OCD का ट्रीटमेंट कैसे होता है। तो OCD का ट्रीटमेंट, इसमें जो ट्रीटमेंट ऑफ चॉइस है वो है सीबीटी, जिसमें कि काफ़ी थेरेपीज यूज़ की जाती हैं, जैसे कि कॉग्निटिव थेरेपी यूज़ की जाती है, exposure and response prevention use किया जाता है। तो दोस्तों, कहने में तो ये बड़ी आसान है, लेकिन इसका एक सिस्टमेटिक तरीका होता है इन थेरेपीज़ को करने में, और काफ़ी टाइम और एनर्जी पेशेंट को देनी होती है इन थेरेपीज़ में, लेकिन इससे आराम बहुत अच्छा आता है और बहुत लॉन्ग लास्टिंग आराम आता है। एक सिंपल सी कॉग्निटिव थेरेपी जो मैं अभी आपको बता सकता हूँ, जैसे कि अगर आपको काफ़ी सारे obsessions आ रहे हैं कि जैसे आपके हाथ गंदे हैं, आपके हाथ गंदे हैं, इनको धोइए, कंटामिनेशन हो गया है, तो आप उसको thoughts को दिमाग में लेबल करिए कि ये बीमारी का थॉट है। उसको थॉट को हटाने की ज़रूरत नहीं है, बस उस थॉट को लेबल करना है कि ये बीमारी का थॉट है, थॉट को आने दो और जाने दो, और उस थॉट की वजह से कंपल्शन करना अवॉइड करो। आपको बार-बार हाथ नहीं धोना है, क्योंकि आप जितना ज़्यादा कंपल्शन करेंगे ऑब्सेशन फ्यूचर में उतने ही बढ़ जाएंगे। तो ऑब्सेशन आया किसी भी तरीके का, उसको लेबल किया कि ये OCD का थॉट है और उसको इग्नोर करना चालू कर दिया, और कोई गिल्ट नहीं रखा कि मैंने ऐसा क्यों सोच लिया, बस थॉट आया और उसको साइड में भेज दिया। थॉट को आने दो और जाने दो। तो ये बताना मेरे लिए बड़ा सिंपल है, लेकिन करना पेशेंट के लिए डिफ़िकल्ट होगा। तो आप अगर थोड़ा बहुत भी ये कर पाओगे तो धीरे-धीरे आपको आराम आने लगेगा। इसके अलावा जो काउंसलिंग ट्रीटमेंट मैंने बताया सीबीटी, इसके अलावा मेडिसिन भी यूज़ की जाती हैं OCD में, और सबसे कॉमनली एसएसआरआई मेडिसिन ये यूज़ की जाती है। तो इस मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए आप नियर बाई साइकेट्रिस्ट से मिल सकते हैं, आप दिल्ली एनसीआर में हैं तो आप मेरे से मिल सकते हैं। इसके अलावा जिन लोगों की OCD बहुत ही सीवियर हो गई है, वो डिप्रेशन में जाने लगे हैं, वो होपलेस या सुसाइडल thoughts उनके दिमाग में अगर आने लगे हैं और OCD किसी भी तरह से कंट्रोल में नहीं हो रही है, तो ऐसे लोगों को एडमिशन की भी ज़रूरत पड़ती है और हम पेशेंट को एडमिट करके काफ़ी अच्छा इलाज कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप चाहते हैं कि मैं किस हॉस्पिटल में काम करता हूं जहां हम एडमिट करके OCD के पेशेंट का ट्रीटमेंट करते हैं, तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। तो दोस्तों, मेरी यही कोशिश है कि सिंपल से सिंपल वीडियो मैं बनाऊं, अपनी मातृभाषा में Hindi में ये वीडियो बनाऊं, जिससे कि आप सिंपल बीमारियों के बारे में और कॉमन बीमारियों के बारे में जैसे OCD बहुत ही कॉमन बीमारी है, इनके बारे में आप जान सकें। और जब इनको जागरूकता आपको होगी, जब आप इन बीमारियों के बारे में जानेंगे तो आप उनका ट्रीटमेंट भी ले पाएंगे। तो होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों OCD से रिलेटेड कोई भी ऑब्सेशन, जो कंपल्शन जो मैंने इस वीडियो में शेयर नहीं किया है, जो कि सैकड़ों हैं और आपने देखे हैं, तो नीचे कमेंट में ज़रूर शेयर करिए, क्योंकि बहुत सारे कंपल्शन होते हैं। मैंने देखा है हर पेशेंट में एक अलग तरह का ऑब्सेशन या कंपल्शन मिलता है, तो उनको नीचे कमेंट में ज़रूर लिखिए। और वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करिए। धन्यवाद, नमस्कार।